नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं dream eleven ECC international T ten की जो मैच है CZR vs SPA यानी स्पेन के बीच की जो मैच है, क्रेज रिपब्लिक वर्सेस स्पेन के बीच की जो मैच है जिसको मैंने हाईलाइट करके दिखा दिया है, उसकी टीम ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स हमको देखनी है। अ, सबसे पहले तो मैंने हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक करनी होगी। लेकिन अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो कोई बात नहीं, आपको नीचे क्रिएट अ टीम का जो ऑप्शन मिलता है दोस्तों वहाँ पे क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी टेन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको माई टीम पर क्लिक करके एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ये सब बातें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट जरूर करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। टीम पर क्लिक करके और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुल मिला के तीन ऐसे कीपर है जो तीनों के तीनों प्लेइंग इलेवन में शामिल है, लेकिन सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है डी डॉलनिक कॉल का, तो इनको हम इस टीम में ज़रूर ले लेंगे। इसके बाद किसी और कीपर को इस टीम में तो नहीं लेंगे, अगले दो टीमों में ज़रूर कुछ ना कुछ ट्राई करता है, करने की कोशिश करेंगे। बैटिंग पर चलते हैं तो यहाँ पर सी मुनोज मिल्स को लूँगा, ए जी सिंह को लूँगा, उसके बाद के वेंकटेश्वरन को लूँगा और तीन ही बैट्समैन इस टीम में लूँगा। इसके अलावा मैं चार ऑलराउंडर के साथ जाऊँगा, एच डार, एस भुयन, उसके बाद एस दावीजी को लूँगा और एम बाबर को। तो देख सकते हैं चारों का परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा है अभी तक पूरे सीरीज़ की बात करें तो। इसके अलावा भी पी धीमान भी है जिनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, लेकिन चार से ज़्यादा ऑलराउंडर हम यहाँ पे ले नहीं सकते क्योंकि ड्रीम इलेवन का ही रूल है। और अब गेंदबाजी पर चलते हैं तो गेंदबाजी में आपको यहाँ पर देख सकते हैं एम कामरान वन को लूँगा, उसके बाद ए सुहास को लूँगा और एस सेगा सेगुपट्टा को इस टीम में शामिल करूँगा। तो इस तरह से पहली टीम हमारी अच्छी खासी बन चुकी है। सभी के सभी जो अच्छे प्लेयर है हमने यहाँ पे शामिल शामिल कर लिए हैं, जिससे हमें काफ़ी फ़ायदा होगा। अब हमें इसके लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन सिलेक्ट करने होंगे, जिसके लिए नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ मैं और आपको यहाँ पे दिखा दूंगा मैं कि यहाँ पे मैंने एस डावी जी को इस टीम का कैप्टन बनाया तो कामरान को वाइस कैप्टन बनाया। दोस्तों एस डावी जी को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद दी एज ए कैप्टन क्योंकि काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है इनका। और एम कामरान को सिर्फ चार परसेंट से थोड़े ज़्यादा ही लोगों ने वाइस कैप्टन किया है, तो ये भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर चुके हैं, तो आप इस इनको वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं।
सबसे पहले अगर रखेंगे तो आप आपके पास कीपिंग में अच्छा खासा ऑप्शन है, डी डॉलनी सेल को लिया है मैंने। इसके अलावा बैटिंग की बात करें तो सी मनोज मिल्स है, जी सिंह है, के वेंकटेश्वरन को भी मैंने इस टीम में शामिल किया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो ऑलराउंडर में आप यहाँ पे देख सकते हैं चार अच्छे खासे ऑलराउंडर लिए हैं, जो कि आपको बैटिंग में और बॉलिंग में दोनों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके देंगे और डबल पॉइंट देंगे, इसीलिए इनको कैप इनको यहाँ पर चारों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एच डार है, एस भूया को लिया, भूयान को लिया है, एस डावी जी को लिया है, एम बाबर को लिया है। चारों के चारों अच्छे खासे ऑलराउंडर है और परफॉर्मेंस भी इनका काफ़ी शानदार रहा है। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पर एम कामरान को लिया है, उसके बाद ए शोहास को लिया है और एस सेन सेन गुप्ता को इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाज भी मैंने ले लिए, जो कि काफ़ी अच्छी टीम हमारी बन चुकी है। अब कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कैप्टन मैंने बनाया है यहाँ पे एस डावी जी को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, एम कामरान वन को। दोनों के दोनों बेस्ट है, एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है जो बैटिंग में और बॉलिंग में दोनों में आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकता है। तो एक काफ़ी अच्छा बैट्समैन है, आपकी जगह गेंदबाज है जो कि आपको अच्छे खासे विकेटें लेके अच्छे खासे पॉइंट दिला सकता है। माँ तू बंद नहीं कर। शानदार बन चुकी है, कैप्टन और वाइस कैप्टन भी हमने अच्छे सेलेक्ट कर लिए, लेकिन इसके अलावा भी अगली दो टीमों में भी मैं कुछ ना कुछ चेंजेस करके दिखाऊंगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन भी और भी कुछ ज़्यादा ऑप्शन अच्छे है उनको भी मैं सिलेक्ट करके दिखाऊंगा। लेकिन इस टीम को आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है तो ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है तो स्मॉल लीग के लिए भी कर सकते हैं। दोनों लीगों के लिए बेस्ट टीम रहेगी। इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। टीम पर चलते हैं तो यहाँ पर थोड़ा मैंने हटके सोचा है दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा आ, मैंने रिस्की लेकिन एक अलग डिसीजन लिया है। एम ईशान को इस टीम में लूँगा एज ए विकेट कीपर। इनका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, डी डॉलनी से तो बेटर नहीं है, लेकिन फिर भी एक टीम में इनको ज़रूर हम लेंगे। उसके बाद बैटिंग की बात करें तो यहाँ पर पांच बल्लेबाजों के साथ मैं जाऊँगा, सी मुनोज को भी लूँगा, उसके बाद एस ग्रोवर को लूँगा, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस एक ही मैच खेले दोस्तों, तो इन पर एक मैच में ज़्यादा कुछ बता नहीं सकते कि किस तरह से खेल सकते हैं, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं दोस्तों। जी सिंह को भी लूँगा, के वेंकटेश्वर को भी लूँगा, डी स्टैन को भी यहाँ पर मैंने अपनी टीम में शामिल कर लिया। ऑलराउंडर पर चलते तो यहाँ पर मेरे पास सिर्फ दो ही ऑलराउंडर रहेंगे, एच टार और पी धीमान को लूँगा मैं इस टीम में। उनको पिछली टीम में मैं नहीं ले पाया था, हालांकि हमारे दो तीन जो अच्छे ऑप्शन है वो यहाँ पे ड्रॉप हुए, लेकिन हर टीम में एक जैसे प्लेयर लेंगे तो हमारी टीम का जीतने के चांसेस काफ़ी कम रह जाते हैं। लेकिन लेकिन अलग अलग टीमें अगर हम लगाते हैं ग्रैंड लीग के लिए तो जीतने के चांसेस भी उतने बढ़ जाते हैं। अब चलते गेंदबाजी की बात करें तो एम कामरान तो है ही दोस्तों, इसके अलावा एस सेन गुप्ता को भी मैं इस टीम में लूँगा और ए मोहम्मद को मैंने इस टीम में लिया है। पिछली टीम में मैं इनको नहीं ले पाया था, लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छे दोस्तों, ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। फिर से हमारी दूसरी टीम तो बन चुकी है, लेकिन कैप्टन और वाइस कैप्टन अभी डिसाइड नहीं है, तो इसके लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन डिसाइड करने के लिए नेक्स्ट पर क्लिक करनी होगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो एच डार है इनको सबसे ज़्यादा कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने में नंबर दो पर है, तो मैंने इनको यहाँ पर कैप्टन बना लिया है। तो ए मोहम्मद को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है, तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ कर सकते हैं। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एम ईशान को इस टीम में ले रहा हूँ एज अ विकेट कीपर, थोड़ा रिस्की है लेकिन दोस्तों हो सकता है ये आपका दाव काफ़ी अच्छा पड़ जाए और इसी वजह से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, तो इसीलिए थोड़ा रिस्क लेना बनता है दोस्तों, क्योंकि ग्रैंड लीग जीतनी है तो थोड़ी रिस्की टीम लगानी पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि जो भी आप रिस्की प्लेयर लेंगे वो अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा वही करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर रिस्क लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अगर बात करें तो बैटिंग में मैंने यहाँ पर पांच बल्लेबाजों को लिया है, सी मनोज मिल्स को ले रहा हूँ, एस ग्रोवर को भी लिया है, यहाँ पर जी सिंह को भी लिया है, के वेंकटेश को भी ले रहा हूँ, डेल डेस्टेन को भी ले रहा हूँ। तो इस तरह से पांच अच्छे खासे बैट्समैन हो चुके हैं, एक अच्छा खासा कीपर हो चुका है, लेकिन इसकी वजह से हमारे पास ऑप्शन बचे हैं दो, किसके लिए, ऑलराउंडर के लिए, एच दार को और पी धीमान को। यहाँ पर दो को ही मैंने लिया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे पी धीमान को अभी तक मैं पिछली टीम में नहीं ले पाया था, लेकिन इनका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है और ये भी अच्छे खासे प्लेयर है, तो इनको एक कम से कम एक दो टीमों में तो लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाला है दोस्तों। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने थोड़े रिस्की चेंजेस कर लिए। गेंदबाजी की बात करें तो एम कामरान है, एस गुप्ता है और यहाँ पे ए मोहम्मद को भी इस टीम में ले लिया है। तो कुल मिला के ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है, यहाँ पर चेंज भी मैंने मतलब किया है गेंदबाजी में भी। तो अगर बात करें तो कुल मिला के एक टीम अच्छी खासी लग रही है और अच्छे खासे सभी प्लेयर लग रहे हैं। मतलब जिस पिछली टीम में जिनको लिया था वो तो अच्छे थे ही, लेकिन उनकी जगह पे मतलब किस किस को यहाँ पर मैंने ड्रॉप किया और दूसरे प्लेयरों को लिया है, लेकिन वो भी प्लेयर उनसे मतलब कम अच्छे नहीं है। दोनों प्लेयर मतलब पिछली टीम वाले और इस टीम वाले दोनों प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, तो ज़रूर आप दोनों टीमों को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो एच डार को कैप्टन और ए मोहम्मद को वाइस कैप्टन, दोनों को काफ़ी पसंद मिली है एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं, इन दोनों को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं और साथ ही साथ इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद रह सकता है। और दोस्तों एक बात ज़रूर बताना चाहूँगा, मैं जिन जिन को वाइस कैप्टन बनाओ बनाता हूँ, अगर आप और भी मल्टीपल टीम लगाते हैं तो मैंने मेरे जो वाइस कैप्टन रहते हैं उनको कैप्टन ज़रूर बनाइएगा, काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं वो भी। अगर बात करें तो इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ऑफकोर्स हंड्रेड परसेंट ज़रूरी है। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करें ना करें मैं आप पर छोड़ता हूँ, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना काफ़ी फ़ायदेमंद होगा दोस्तों। एच दार को कैप्टन और ए मोहम्मद को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के टीम तो काफ़ी अच्छी बन चुकी है। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ जो कि काफ़ी बेहतर बनी है।
तीसरी और आखिरी टीम में मैं फिर से ए डॉलनी के, डी डॉलनी के साथ ही जाऊंगा, बाकी किसी और के साथ नहीं जाऊंगा। डी सिंह की अगर बात करते हैं तो दोस्तों इन्होंने अभी तक जितने भी मैचेस खेले इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया है। चार मैचेस मेरे ख्याल से खेले और तीसरी पॉइंट दिए, तो आप सोच सकते हैं कि परफॉर्मेंस खास नहीं रहा है। बैटिंग पर चलते हैं तो इस बार तीन ही बैट्समैन लूँगा, जी सिंह को लूँगा, के वेंकटेश्वरन को लूँगा और ए भट्ट को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, तो यहाँ पे एक मौका इनको भी देना ज़रूर काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो इसके अलावा ऑलराउंडर पर चलते हैं तो यहाँ पे एस भुइयान को लूँगा, उसके बाद एस डाविजी को लूँगा और एम बाबर को भी मैंने पिछली टीम में ड्रॉप किया था तो वहाँ पर उनको भी ज़रूर शामिल कर लूँगा। तो कुल मिला के अगर देखेंगे तो ये भी काफ़ी फ़ायदे वाली टीम साबित होने वाली दोस्तों। अगर गेंदबाज पर चलते हैं तो चार गेंदबाजों के साथ जाऊँगा। टी विनय को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था तो यहाँ पे मैं उनको ज़रूर चांस दूंगा। एम कामरान है, उसके बाद ए सुहास को लुआ लिया है और ए मोहम्मद को भी मैं इस टीम में शामिल करूँगा। इसके अलावा देख सकते हैं ज़्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं, ऑलरेडी हम सभी ऑप्शन को ट्राई कर चुके हैं, तो इस टीम में भी हमारे पास काफ़ी शानदार प्लेयर हमने शामिल कर लिए जिससे हमें काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कैप्टन के लिए जाऊँगा एम बाबर के साथ, क्योंकि काफ़ी अच्छे प्लेयर है दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। तो एस भुवैया को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा, ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है। अगर बात करें तो नेक्स्ट पर क्लिक करके कि कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं, तो यहाँ पे मैं माफ़ कीजिएगा इसके पहले टीम प्रीव्यू करते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन ऑलरेडी हमने देख लिए। अगर बात करें तो कीपिंग में मैंने फिर से डी डॉलनी को ले लिया है। उसके बाद इसके बाद अगर बात करें बैटिंग की तो जी सिंह को ले रहा हूँ, के वेंकटेश्वर को ले रहा हूँ और ए भट्ट को ले रहा हूँ। तो यहाँ पर तीन बैट्समैन थोड़े हटके लिए मैंने। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पे भी तीन मेरे पास ऑप्शन है, एस भुयान को ले रहा हूँ, एस डाविजी को ले रहा हूँ और एम बाबर को ले रहा हूँ। अगर गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा मेरे पास।